प्लांट के बारे में बताऊंगी कि इसको आपको लगाना कैसे है कैसे आपको इस पूल लेने की यह पूल देता ही रहे तो वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए जिसमें आपको मैं आपको होम गार्णिंग करने के बहुत ही असान टिप बनावताऊंगी जिसे आप फॉलो करके आप भी अपने प्लांट को इसी तरह हेल्दी रख सकते हैं बिना किसी जंजट के तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं देखें यह वाइट ही बिसकस का प्लांट एक प्रमनन प्लांट है असानी से आपको मिल जाएगा हंडर्ड र लाके लगाना है उसके लावा इसमें आपको कुछ भी नहीं मिलाना है तो आपको बता दिये कि नॉर्मल गार्डन सोयल में यह असानी से लग जाते हैं आप गंबला कैसा जाएगा है तो जितने भी परमनन प्लांट होते हैं उन्हें थोड़ा बड़ा ही गंबला देना चा क्या होगा कि इस तरह से इसका अगंबले का साइस चेंज करने से क्या होगा कि प्लांट बहुत अच्छी तरह से फैलेगा भी और इसकी हैल्थ भी अच्छी रहेगी इसके ऐसी ब्रांचिस आपको कैसे बनानी है कि इसमें लगाता इस तरीके से ब्रांचिस बनती रहें जैसे इस समय फूल दे के जहां से हड जाते हैं वहीं से आपको हलका सा हटाना है पस ज्यादा आपको जब यह फ्लावरिंग कर रहा होता है उस समय डीप इसकी कटिंग नहीं करनी होती है हलकी हलकी प्रांक्चिस तोड़नी होती है तब ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा हो तो फूल इसे पीक पूरे फुल साइज का हो के नहीं खिल पाएगा तो इसलिए हमेशा इसे ऐसी जगे रखें जहां दूप इसे अच्छी मात्रा में मिल रहे हो पानी कैसे देना ने कि पानी देने के लिए जब गंबला आपका सूकरा है तभी आपको इसके अंदर पानी दे मिली बग का टैक थोड़ा दिख रहा है कहीं भी आप इसके अंदर नीम ओइल पानी में डाइलूट कर लीजिए और उससे आपको इसके स्प्रे करते रहना है और स्प्रे भी कंटीनिव नहीं करना है जब आपको लगेगी मिली बग जहां है सिर्फ वहीं करना है क्योंकि को कोई भी फर्टिलाइजर और नहीं मोईल या कोई भी हो वह प्लांट के हेल्थ को खराब ही करता है तो कोशिस यहीं करनी चाहिए कि कम से कम यूज़ करें वार अगर मिली बग आप नहीं हटाएंगे तो प्लांट आपका पूरा सुख जाएगा खतम हो जाएगा फ्लावरी वर्मी कमपोस्ट के अलावा आप इसके अंदर सरसोखली का एक टुपड़ा ले लिजी और उसे एक पानी में डुबा के रख दीजी और दो दिन तक उसे डुबा रहन दीजी फिर उसे डायलूट करके अच्छी तरह से फिर उस पानी से आपको इसको फीट करना है और कि सफ्टसुखली का पानी यूज़ करती हो इससे ही मेरे प्लांट में देक्ति अच्छी तरह से मिच्चौर के फूल भी खिल रहे हैं कलियां भी हेल्दी बन रहे हैं और आपको थी एक की ब्रांच पर चार-पाँच कल्यां बन रहे हैं और कन्टिणूर बनी रहे हैं तो तो इसी तरह आपका भी प्लांट हेल्दी चलेगा जो मैंने आपको टिप्स बता हैं आप उनको फॉलो कीजिए इसी तरह पूरे पीक पही आपका भी प्लांट फ्लावरिंग करता रहेगा कंट्यूनिव फूल आते रहेंगे और वाइट ही विसकस का प्लांट भोती पॉजि स्ट्राइब करना मत भूलिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में के बाई